The task barbie में आप सभी का स्वागत है।
डाकू मंगल सिंह की जय।
जय।
डाकू मंगल सिंह की जय।
जय।
शेरा, आज ललनपुर गांव में चलते हैं। सुना है इस गांव में बहुत से धनी लोग रहते हैं। हाँ सरदार, आप सही कह रहे हैं। गांव में कई लोगों के पास ढेर सारा पैसा है। शेरा, फिर देर कैसी, चलो चलते हैं ललनपुर, आज पूरे गांव को ही लूट लेते हैं।
सरदार, मैं भी चलूंगा।
प्यारे, अगर तुम भी हमारे साथ चलोगे तो अड्डे की रखवाली कौन करेगा? मैं और शेरा जा रहे हैं, ढेर सारा माल लूट कर लाएंगे। प्यारे सरदार सही कह रहे हैं, तू यहीं रुक, मैं और सरदार जा रहे हैं। शेरा, जल्दी से घोड़े पर बैठ और चलें। हाँ सरदार, चलो घोड़े पर ही बैठते हैं।
दोनों घोड़े पर बैठ जाते हैं।
जय भवानी, जय भवानी, जय भवानी। शेरा, और तेजी से घोड़ा चला।
फिर ये दोनों dhaniya के घर से कुछ दूरी पर रुक जाते हैं।
शेरा, ये घर बहुत अच्छा सजा हुआ है, जरूर इसके पास खूब माल होगा।
सरदार, आप सही कह रहे हो,
इसी घर में चलते हैं। ठीक है, चलो इसी घर में चलते हैं।
फिर दोनों घोड़ा लेकर dhaniya के घर के आंगन में चले जाते हैं। घोड़े की आवाज़ से सब लोग उठकर बैठ जाते हैं। हे भगवान, डाकू आ गए। अरे ये घोड़े की आवाज़ कैसी? अरे घोड़े की आवाज़।
घर के सब लोग चुपचाप आंगन में आ जाओ, नहीं तो एक एक को भून दूंगा।
Neelima, आज भी डाकू होते हैं क्या? डाकू होते हैं तभी तो आए हैं। ज्यादा मत बोल, चुपचाप चलकर वहां खड़ी हो जा। सब लोग आंगन में आकर खड़े हो जाते हैं। सभी लोग डाकू मंगल सिंह के सामने खड़े हैं।
शेरा, जल्दी से इन दोनों आदमियों को बांध दो, औरत और बच्चों को मत बांधना। ठीक है सरदार, दोनों आदमी हैं, दोनों को ही बांध देता हूँ। बुड्ढे, चिल्लाने की कोशिश मत करना वरना गोली मार दूंगा। अरे तुझे तो बांधना भूल ही गया, तुझे भी बांध देता हूँ। कान खोलकर सुन लो, कोई चिल्लाएगा नहीं, नहीं तो गोली मार दूंगा। हे बुड्ढे, जल्दी से बता, पैसे जेवरात कहाँ रखे हुए हैं? घर में कुछ भी नहीं है, अभी परसों ही मेरी बहू को बेहोश करके सब लूट के ले गए। बुड्ढे, तू झूठ बोल रहा है, ये ले।
ओए माँ, लग गई। इन्हें क्यों मार रहे हो? मारना है तो मुझे मारो, इनमें अब जान ही कहाँ बची हुई है। मंगल सिंह, एक बार मेरे हाथ खोल दे, फिर तुझे बताता हूँ।
तुझे ज्यादा चर्बी चढ़ी हुई है, रुक तुझे अभी बताता हूँ। ये ले।
शेरा, तुम सब कमरों में जाकर देखो, कुछ ना कुछ माल हाथ जरूर लगेगा। इस बुड्ढे ने जरूर कहीं छिपा रखा होगा। जी सरदार, मैं अभी चेक करता हूँ। पहले सामने वाले कमरे में जाता हूँ, वहाँ कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा। अरे वाह, घर तो बहुत सुंदर है ये।
Neelima, मुझे बहुत जोर की छींची आ रही है। Neelu, तू भी हद करती है, यहाँ जान पर बनी हुई है और तुझे छींची आ रही है। मैं तो डाकू अंकल से बोल रही हूँ, तेरा जो मन करे कर। डाकू अंकल, मुझे जोरों की छींची आई है।
कौन बोला?
मैं बोली अंकल मुझे जाने दो, नहीं तो पैंट में ही छींची हो जाएगी।
बोल, अब छीछी आई है क्या?
हाँ अंकल, सच में छींची आई है मुझे।
लड़की तू बहुत बहादुर है। लोगों के माथे पर जब गोली लगा देता हूँ तो लोग डरकर सूसू कर देते हैं और मुंह से कुछ नहीं बोलते। तूने बोला, मैं खुश हुआ। तू जा छीछी करके आ जा, वैसे भी तू क्या कर सकती है।
Neelu कमरे में जाने लगती है।
हे लड़की, बाथरूम तो उधर है।
डाकू अंकल, मैंने पैंट में ही चीची कर दी, कमरे में कपड़े लेने जा रही हूँ।
<laughs> आखिर तू भी मुझसे डर गई, जा ले ले कपड़े। <laughs>
Neelu कमरे में जाती है और कपड़े के अंदर मोबाइल छिपा लेती है और कपड़ा लेकर बाथरूम की तरफ चल देती है।
हे लड़की, जल्दी आना बाथरूम से, समझी?
हाँ डाकू अंकल, मैं जल्दी ही आ जाऊंगी।
अरे शेरा कहाँ है, कुछ हाथ लगा क्या तेरे? सरदार, एक सोने की चैन मिली और कान के झुमके। वाह मेरे मिट्टी के शेर, कमाल कर दिया तूने। अच्छे से देख देख, पैसे भी मिलेंगे। अरे हाँ सरदार, ये कुछ पैसे भी मिले हैं। वाह मेरे शेर वाह, आज तो मौज हो गई।
तभी Neelu कपड़े बदल कर आती है। अंकल मैं आ गई।
हा हा हा, जा जाकर अपनी जगह खड़ी हो जा।
Neelu अपनी जगह जाकर खड़ी हो जाती है।
सरदार, मैंने पूरा घर चेक कर लिया, जो था मैंने ले लिया। फिर चल आजा, घोड़े पर बैठकर भाग चलते हैं। अरे सरदार, रसोई। अरे वाह, चलकर कुछ खा पी लेते हैं। तू सही कह रहा है, सही हुआ तूने रसोई देख ली, मुझे तो काफी भूख लग रही थी।
हे भगवान, पूरा घर हमारा लुट गया।
dhaniya कुछ मत बोलो, जान बच जाए तो पैसे फिर कमा लेंगे।
हाँ माँ जी, पापा सही कह रहे हैं, बिल्कुल चुप रहो। इधर डाकू रात की सब्जी और रोटी खा रहे हैं।
अरे वाह, खाना तो बहुत स्वादिष्ट है। हाँ सरदार।
तभी दो पुलिस वाले आ जाते हैं।
उस लड़की ने फोन पर इसी घर का एड्रेस दिया था ना? हाँ साहब, यही घर है, वो देखो घोड़ा भी खड़ा है। अपनी बंदूक हाथ में लेकर चलो।
फिर दोनों पुलिस वाले घर की तरफ चल देते हैं। दोनों सीढ़ियों के पास पहुंच जाते हैं।
हवलदार, तुम छत पर जाओ और मैं यहाँ से उन दोनों को पकड़ने जाता हूँ। अगर मैं ना पकड़ पाऊँ तो तुम गोली चला देना।
ठीक है साहब। हवलदार छत पर चला जाता है और दोनों डाकुओं पर निशाना साधकर खड़ा हो जाता है। इंस्पेक्टर साहब आंगन में धीरे धीरे जाते हैं। अरे पुलिस वाले आ गए, पुलिस वाले आ गए। इंस्पेक्टर दबे पांव जाता है और उसकी कनपट्टी पर बंदूक लगा लेता है।
हैंड्स अप, दोनों अपने हाथ ऊपर कर लो। डाकू मंगल सिंह, अब तू बचकर नहीं भाग सकता। पुलिस ने पूरे घर को चारों तरफ से घेर लिया है। बहुत खाना खा लिया, अब चल तुझे जेल की रोटी खिलाता हूँ। अपनी बंदूक मुझे दे दे। मंगल सिंह, हिलने की कोशिश मत करना वरना मैं गोली मार दूंगा।
इंस्पेक्टर दोनों की बंदूकें ले लेते हैं।
हवलदार, जल्दी से नीचे आओ और इन दोनों डाकुओं के हाथ बांध दो। आया साहब।
हवलदार जल्दी से नीचे आ जाता है।
अरे वाह, इंस्पेक्टर साहब ने क्या दिमाग लगाया है, बिना गोली चलाए इन दोनों डाकुओं को पकड़ लिया। अब जल्दी से इन दोनों के हाथ बांध देता हूँ मैं।
हवलदार जल्दी से इन दोनों के हाथ बांध देता है।
हवलदार, घर वालों के हाथ खोल दो। ठीक है साहब, मैं अभी खोलता हूँ। तुम्हारे भी खोल रहा हूँ भाई, रुको अभी आता हूँ।
हवलदार दोनों के जल्दी से हाथ खोल देता है।
इंस्पेक्टर साहब, अब तो आपने गिरफ्तार कर लिया, अब मुझे बताओ मेरे साथियों में से आपको किसने मेरी खबर दी? मैं उस गद्दार का खून पी जाऊंगा। तुम्हारे साथियों में से किसी ने भी खबर नहीं दी। फिर किसने खबर दी आपको?
Neelu डाकुओं के पास चली जाती है। डाकू वाले अंकल, मैंने ही पुलिस वाले अंकल को फोन करके बताया। वैसे मुझे चीची नहीं लगी थी। <laughs> मैं तो कमरे में से फोन लेकर बाथरूम में गई और वहां जाकर पुलिस अंकल को फोन कर दिया, कपड़े बदल कर आ गई।
अरे वाह Neelu.
सब लोग Neelu के लिए तालियां बजाने लगते हैं।
चलो मंगल सिंह चलो, तुम्हारा टाइम पूरा हो गया, अब जेल की रोटी खाना। हवलदार, तुम दोनों घोड़े लेते आना और मैं इन डाकुओं को लेकर जा रहा हूँ। सुनो मंगल सिंह, अगर इधर उधर भागने की कोशिश की तो तुम्हारा खोपड़ा उड़ा दूंगा।
फिर इंस्पेक्टर मंगल को लेकर चला जाता है।
Neelu, तूने तो कमाल ही कर दिया, आज तूने सबकी जान बचा ली और घर को लूटने से भी।
आखिर बहन किसकी है? अरे तेरी बहन है। चलो एक बार फिर Neelu के लिए ताली बजाते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video. Bye bye.